अगली Candlestick है shooting star. Shooting star candlestick की शेप कुछ इस तरह से होती है। अगर आ, मैं आपको रिमाइंड करवाऊँ जो लास्ट में हमने Candlestick देखी थी, ये जो ग्रेव स्टोन Candlestick थी, ठीक है, इसकी और इसकी शेप में आपको क्या डिफरेंस नज़र आ रहा है, ठीक है ना। सिर्फ ये डिफरेंस है कि इसकी छोटी सी बॉडी बनी हुई है, ठीक है, और इसकी ये छोटी सी बॉडी नहीं थी। बाकी इसके भी ऊपर लॉन्ग विक थी और इसके भी ऊपर लॉन्ग विक है, ठीक है। तो अब अब ये ये चीज़ क्या रिप्रेजेंट करती है हम देखते हैं। फ़र्ज़ करो कि यहाँ पर जो है हमारी price स्टार्ट हुई थी, ठीक है ना, और price थोड़ी नीचे गई, उसके बाद price ये ऊपर जाना शुरू हो गई, ऊपर जाना शुरू हो गई और काफ़ी ऊपर गई, और उसके बाद यहाँ पर आकर हमारी price रुक गई। जब price ऊपर जा रही थी तो इसका मतलब था कि जो बायर्स हैं वो डोमिनेट कर रहे हैं और बाइंग प्रेशर ज़्यादा है, सेलिंग प्रेशर कम है। लेकिन जब price यहाँ पर पहुँची तो सेलर्स ने डोमिनेट करना शुरू कर दिया, ज़्यादा सेलर्स आ गए इस price पर, ज़्यादा लोग अपने जो स्टॉक बेचने के लिए राज़ी हो गए और बायर्स यहाँ पर कम रह गए। इस वजह से price हमारी नीचे आना शुरू हो गई, मतलब हमारा जो सेलिंग प्रेशर है वो वो बढ़ना शुरू हो गया और at the end of the day इस price पर हमारी मार्केट close हुई। ये सेम सिनेरियो हमारे ग्रेवस्टोन कैंडल के साथ भी था, ठीक है। उसकी price बस ये था कि बिल्कुल उसी जिस price पे स्टार्ट हुई थी close उस price पे हुई। शूटिंग स्टार में जो क्लोजिंग price है, जो हमारे स्टार्ट price है, उससे थोड़ी ऊपर हुई थी या उससे थोड़ी नीचे भी हो सकती है, ठीक है। तो ओवरऑल जो मतलब इस पैटर्न है, ये जो Candlesticks है, ये जो पैटर्न ज़ाहिर कर रही है, ये सेम वही पैटर्न ज़ाहिर कर रही है जो ग्रेवस्टोन का है, ठीक है ना। तो what does gravestone हमारे क्या शो कर रही थी कि at the end of the day जो सेलर्स हैं वो डोमिनेट कर रहे थे, ठीक है। बायर प्रेशर, बाइंग प्रेशर यहाँ पर जाके एग्जॉस्ट हो चुका था और उसके बाद seller pressure till the end of the day dominate कर रहे थे, ठीक है। तो ग्रेवस्टोन भी हमें ये ही बता रही थी। तो इसका मतलब ये है कि आपको कैंडल रीड करनी आनी चाहिए, कैंडल का जो नाम क्या है उससे फ़र्क नहीं पड़ता। अगर आप कैंडल को देख के उसको सही तरह रीड कर सकते हैं, एनालाइज कर सकते हैं और देख सकते हैं कि वो डिमांड सप्लाई के बारे में क्या बता रही है और बायर की डोमिनेशन या सेलर्स की डोमिनेशन के बारे में क्या बता रही है, तो आप उससे फिर एनालाइज कर सकते हैं, प्रिडिक्ट कर सकते हैं कि नेक्स्ट कैंडल किस तरह की हो गई, ये नेक्स्ट ट्रेंड क्या होगा, बुलिश होगा या बेरिश होगा, ठीक है। ये हम इसकी एग्जांपल देखते हैं। हमारी जो ट्रेंड था प्राइस का ऊपर जा रहा था, मतलब बायर्स डोमिनेट कर रहे थे, लेकिन जब जैसे ही प्राइस यहाँ पर पहुँची तो बायर्स एग्जॉस्ट कर गए और हमारा जो सेलर्स है वो डोमिनेट करना शुरू कर दिया और, और हमारा सेलिंग प्रेशर यहाँ पर ज़्यादा होना शुरू हो गया, ठीक है ना। इसका मतलब ये है कि आगे हम ये प्रिडिक्ट कर सकते हैं कि अगली जो कैंडल्स हैं वो रेड बनेंगी और हमारी प्राइस नीचे जाएगी, मतलब मार्केट बेरिश हो जाएगी, ठीक है। ये, ये अगली कैंडल है हैमर। ये इसको देख रहे हैं कि ये बिल्कुल हैमर की तरह नज़र आ, आ रही है आपको, ठीक है। तो इस कैंडल को कहते हैं हम हैमर कैंडल, ठीक है। ये कैंडल भी जो है आप ये देखें तो ये जो ड्रैगन फ्लाई कैंडल है उसकी ए, उसी पैटर्न की है, ठीक है, जिस तरह ड्रैगन फ्लाई पैटर्न, और ये भी सेम रिप्रेजेंट करती है। वो ही फ़र्क है कि इसमें बॉडी नहीं थी और इसमें बॉडी है, लेकिन क्योंकि हम यहाँ पैटर्न देख रहे हैं तो हम ये नहीं देखना कि इसकी बॉडी है या नहीं, हमें देखना है कि ये रिप्रेजेंट क्या कर रही है, कि बाइंग या सेलिंग प्रेशर के बारे में क्या बता रही है। तो इस Candlestick को हम देखकर बता सकते हैं कि at the end of the day, फ़र्ज़ करो यहाँ पर थी हमारी ये ओपनिंग प्राइस है, ठीक है, हाई प्राइस गई, फिर नीचे गई, नीचे जाने का मतलब कि हमारा सेलिंग प्रेशर ज़्यादा था, सेलर डोमिनेट कर रहे थे, लेकिन जब यहाँ पर बॉटम पर वो प्राइस पहुँची, लो पर पहुँची, तो हमारे बायर्स ने डोमिनेट करना शुरू कर दिया और प्राइस हमारे ऊपर जाना शुरू हो गई। और जब क्लोज हुई तो हमारे बायर डोमिनेट कर रहे थे। It mean कि सेलिंग प्रेशर एग्जॉस्ट हो चुका था और हमारे बायर डोमिनेट कर रहे थे। मोस्ट प्रोबेबली अगली जो कैंडल होगी वो ग्रीन बनेंगी, ठीक है। इसके ये देख ले एग्जांपल का हमारा ट्रेंड पर हमारी जो प्राइस है नीचे जा रही थी, बेरिश थी मार्केट, यहाँ पर आकर हमारा जो जो सेलर्स थे वो एग्जॉस्ट कर गए और बायर्स ने डोमिनेट करना शुरू कर दिया, ठीक है। और ये हमारा ट्रेंड रिवर्सल हुआ और हमारी मार्केट बेरिश से बुलिश हो गई।
जो पीछे आपने डोजी स्टार पढ़े थे वो थी कि सिंपल ये वाली एक कैंडल का एनालिसिस था, लेकिन इन कैंडल्स को अप, अपनी अगली और पिछली कैंडल्स के साथ मिलाकर देखें और अगर इस तरह के पैटर्न्स बन रहे हों, ये जैसे मॉर्निंग डोजी स्टार पैटर्न है और ये है इवनिंग डोजी स्टार पैटर्न। ये इसका मतलब है कि पहले प्राइस नीचे आ रही है, ठीक है, आपकी प्राइस नीचे आ रही है और एक बिग रेड कैंडल मार रही है, उसके बाद आपकी ये डोजी कैंडल, डोजी कैंडल मतलब इंडिसाइसिव कैंडल है। इसमें पहले मतलब फ़र्ज़ करो ये बायर डोमिनेट कर रहे थे तो बाद में सेलर डोमिनेट करना शुरू हो गया। At the end of the day price वहीं पे आ गई जहाँ से स्टार्ट हुई थी। ये पहले अगर सेलर डोमिनेट कर रहे थे तो एंड ऑफ द डे पहले सेलर डोमिनेट कर रहे थे, फिर बायर डोमिनेट करना शुरू हो गए, फिर सेलर डोमिनेट करना शुरू हो गए, एंड ऑफ द डे हम वहीं पे आ गए जहाँ से स्टार्ट लिया था, ठीक है, ये इनडिसाइसिव। लेकिन अगर इससे अगली कैंडल ग्रीन है तो ये ये अब एक मॉर्निंग स्टार बन गए, अब ये एक बुलिश ट्रेंड को ज़ाहिर कर रही है। इसी तरह अगर आ, आ, हम हमारा पहले बुलिश ट्रेंड था, हमारी प्राइस ऊपर जा रही थी, बायर डोमिनेट कर रहे थे और उसके टॉप पर एक डोजी कैंडल बनी है, ठीक है, और उसके बाद एक आपको रेड कैंडल बनी है। इट मीन्स कि यहाँ पर आप आपको पता चल गया कि यह हमारा जो ट्रेंड है ये रिवर्सल हो चुका है, जो बाइंग प्रेशर था वो ख़त्म हो गया, बुलिश ट्रेंड ख़त्म हो गया और अब सेलिंग प्रेशर ज़्यादा हो रहा है और बेरिश ट्रेंड शुरू हो रहा है। तो ठीक है, यहाँ पे आप अपना स्टॉक या क्रिप्टो बाय करेंगे और क्रिप्टो शॉर्ट करेंगे, बाय करेंगे, सेल करेंगे, ठीक है। ये चार्ट के अंदर इसकी रिप्रेजेंटेशन है कि ये देखिए, ये हमारा मॉर्निंग डोजी स्टार बना, मतलब पहले रेड बॉटम फिर डोजी फिर ग्रीन, और यहाँ पे आपने कंफर्मेशन होने के पास एंट्री लेनी है, ठीक है ना, और इस तरह आपको प्रॉफिट मिलेगा। बुलिश हरामी और बेरिश हरामी। अब इन कैंडल्स का ये होता है कि ये एक बड़ी सी आपकी रेड कैंडल बनेगी, ठीक है, और अगले दिन ये फ़र्ज़ करो ये आपकी प्राइस यहाँ से स्टार्ट हुई, थोड़ी सी ऊपर गई, फिर नीचे प्राइस आई और यहाँ पर आपकी प्राइस ख़त्म हुई। लेकिन क्या होगा, जो नेक्स्ट डे या नेक्स्ट पीरियड ऑफ टाइम है उसमें अगली जो प्राइस स्टार्ट होगी वो बजाय यहाँ से स्टार्ट होने के तो थोड़ी उससे थोड़ी हायर स्टार्ट होगी, ठीक है ना। और वो कैंडल ग्रीन बनेगी, मतलब प्राइस फिर ऊपर ही जा, जाती रहेगी, ठीक है ना। ये शो कर रही है कि आपका जो सेलिंग प्रेशर था वो एग्जॉस्ट हो चुका है, ठीक है। और आपका जो बायर्स हैं अब वो डोमिनेट कर रहे हैं और स्ट्रांगली डोमिनेट कर रहे हैं। स्ट्रांगली डोमिनेट इसलिए कर रहे हैं कि अगर ये फ़र्ज़ करो कि यहाँ पर ये टेन प्राइस पर कैंडल ख़त्म हुई थी, तो अगर पीरियड ऑफ टाइम में वो टेन पे यूजुअली शुरू होनी चाहिए थी, लेकिन अब ये प्राइस इतनी जो बायर्स हैं उनके लिए वो लक्रेटिव थी कि वो टेन के बजाय उन्होंने इलेवन प्राइस पे ख़रीदना शुरू कर दिया, ठीक है। तो ये क्यों टेन प्राइस सेलर्स को बहुत कम लगी, वो उस पर सेल नहीं उन्होंने किया और इलेवन प्राइस पे सेल करना शुरू किया तो उनको वहाँ पर भी बायर्स मिल गए, ठीक है ना, फ़ौरन से। तो इट शोज़ स्ट्रॉन्ग बुलिश, ये ये जो चीज़ है अगर इन दोनों को हम मिलाकर रीड करेंगे तो ये स्ट्रॉन्ग बुलिश ट्रेंड को शो कर रही है, ठीक है ना। अब बेरिश में क्या होता है कि पहले प्राइस ऊपर जा रही है, बहुत हैवी मार्जिन के साथ आपकी प्राइस ऊपर गई है, एक लार्ज बिग ग्रीन कैंडल बनी है, लेकिन जब इस कैंडल के टॉप पे ये प्राइस एग्जॉस्ट हो चुकी है, जो बाइंग प्रेशर है वो एग्जॉस्ट हो चुका है, तो इसलिए जिस प्राइस पे क्लोज हुई थी, फ़र्ज़ करो ट्वेंटी डॉलर पे क्लोज हुई थी, तो वो ट्वेंटी डॉलर पे भी अब उनको कोई बायर्स नहीं मिल रहा, तो उन्होंने for very next period of time, मतलब अगले ही दिन बजाय के जिस पॉइंट पे मार्केट क्लोज हुई थी उस पॉइंट पे सेल करने से उनको उससे निचले प्राइस पे सेल करना पड़ा। तो इट मीन्स कि अब हमारी जो प्राइस, इट मीन्स कि जो ऊपर का बुलिश ट्रेंड था वो बिल्कुल एग्जॉस्ट हो चुका है और जो अब स्ट्रांगली बीरिश ट्रेंड शुरू हो रहा है, ठीक है ना। तो यहाँ पर आप सेल कर देंगे।
देखिए ये, ये इसको हम अगर चार्ट में हम अपने देखें तो ये देखें ये ग्रीन है और रेड बरी कैंडल और उसके साथ ग्रीन कैंडल, तो इट मीन्स कि ये बुलिश हरामी है, ठीक है। अब इन इनगल्फिंग बुलिश और इनगल्फिंग बेरिश, इसमें क्या होता है कि आपकी पहली कैंडल जो है वो इनगल्फिंग बुलिश में रेड कैंडल होगी छोटे साइज़ की और उसके बाद एक बड़ी ग्रीन कैंडल बनेगी। इसका मतलब ये है कि हमारी जो हमारी जो पहले रेड कैंडल बनी, हम सेलर्स हैवी थे हमारे और हमारी प्राइस यहाँ पर क्लोज हुई, लेकिन उससे अगली price next period of time में उस ओपनिंग उससे कम प्राइस पे हुई, जहाँ पे क्लोज हुई थी वहाँ से कम प्राइस पे हुई, तो कम प्राइस पे हुई तो वो इतना लुक्रेटिव प्राइस बन गया कि एकदम से बायर्स का बहुत ज़्यादा प्रेशर आ गया और एक बिग ग्रीन कैंडल बनी। तो ये एक स्ट्रांग बुलिश ट्रेंड को शो कर रही है। और इसी तरह इसका वाइस वर्सा है, strong bearish strong bearish engulfing, ठीक है। उसमें पहले ग्रीन होती है और उसके बाद एक बड़ी रेड कैंडल बनेगी। ये, ये शो करती है कि अब हमारे एकदम से सेलर्स जो है काफ़ी हैवी हो चुके हैं।